उत्तर भारतियों के लिए कावड यात्रा का बड़ा ही महत्व है सैक्डो लोग किलो मीटर पैदल चल कर भोले नाद के दर्शन करते है सावन का महिना शुरू हो गया है और इसी को देखते हुए मुंबई के मलार अप्पापाडा से बड़ी कावड यात्रा निकाली गई पिछले अनेक सालू से दिप्टुस के एक दुरा बहसी कावड यात्रा निकाल के इसकी परम परा है इस यात्रा में उत्तर भारतिय नागरी को ने कावड भर कर काजू पाडा स्थेत शंकर मंदिर में शिवलिंग पर ये कावड से अभिशे किया और इस यात्रा का समापन किया ये कावड यात्रा मलाड से शुरू होगी और वजई के भोले नाथ मंदिर में इसका समापन होगा अधरी कोमरा वहां पे सबेरे जलविशे कोएगा महादेव के उपर जलविशे करेंगे उनको गंगा जल से अधर्व संग है जो एलोग सेवा समीती है इन लोग का ताहे दिल से धन्यवाद करूंगी एलोग एक हिंदू संस्कृति को इतना आगे बढ़ा रहे हैं जैसे कि इस यात्रा में भारी संख्या में पुरूश एवं महिलाए सबागी हुई थी आपको बता दे कि बीते अनेक वर्षों से उत्तर भारतियों की और से श्रावन मास में ये कावड यात्रा निकाली जाती है मेटर मुंबई के लिए सबवादाता धनुजधारी आदो के साथ अक्षदा पवार की रिपोर्ट